Hello everyone, welcome my channel Asha Saxena. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि फुल फेशियल स्टेप्स हमको किस तरह से करने चाहिए और किस किस स्टेप्स पर हमको प्रेशर देना चाहिए और किस स्टेप में हमको लाइटली करना चाहिए। Till to end video watch करिए, तभी आपको फ्रेंड्स अच्छे समझ में आएगा और आप हमारे वीडियो का लाभ उठा सकेंगे। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक आपने नहीं किया है तो प्लीज़ बेल आइकन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करिए, जिससे कि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। ये देखिए, Nature's GOLD का ये मसाज जेल है। अभी हमने फर्स्ट पार्ट में बताया था आपको कि किस तरह से क्लिनजिंग और स्क्रबिंग करनी चाहिए, तो वो आपने देखा। वीडियो बहुत लंबा हो जाता है अगर पूरे तरीके से हम फेशियल बताते हैं, इसलिए हमने टू पार्ट में बताने का निश्चय किया है। तो फेस क्लिनजिंग और स्क्रबिंग का काम पिछले वीडियो में हो चुका है और अब देखिए ये हमने Nature's GOLD का मसाज जेल लिया है। फ्रेंड्स बता दें आपको कि मसाज जेल इसका Nature's GOLD का बहुत ही अच्छा है और लाइट वेट का है। इसके अलावा देखिए बताते हैं कि गोल्ड के बुरादे से इसको सीरम में मिलाकर ये मसाज जेल तैयार किया गया है। इसमें एक सिंपल एलोवेरा जेल को लेकर उसमें गोल्ड के बुरादे को मिक्स करके एक अच्छा सा गोल्ड जेल बनाया गया है, जो हमारी स्किन के लिए काफ़ी फेयरनेस लाने का काम करता है। मसाज जेल एक लाइट वेट का होने के कारण ये स्किन की अंदर तक की तह तक पहुंचकर ये बिल्कुल अपना काम करता है, हमारी स्किन को पोषण देता है और जो डेड सेल्स होते हैं उनको रिमूव करता है, नए सेल्स को जनरेट करने का काम करता है। और ये फेस क्लीन मेरी क्लाइंट का किया हुआ था, क्यों कि इनके ब्लीच किया था इसलिए फेस क्लीन नहीं किया है, उस समय फेस क्लीन हो गया था। अब ये मसाज जेल से हम मसाज फाइव मिनट तक देंगे। आप देखेंगे कि किस तरह से हम अच्छे से मसाज देंगे, हर पॉइंट को ध्यान में रखते हुए देंगे। फॉरहेड पर है, नोज़ पर है, वी शेप में भी लेंगे क्योंकि ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स होते हैं, उनको रिमूव करना आवश्यक होता है। और ये मसाज जेल हम आँखों के ऊपर भी मसाज देकर आ, मसाज देंगे, सॉफ्टली देंगे, बहुत ही लाइट हाथ से ये मसाज जेल से हम मसाज करेंगे। मसाज जेल बहुत ही लाइट वेट का होने के कारण हमारी स्किन की अंदर तक की तह कर पहुंचकर अपना कार्य करता है, जिससे हमारी स्किन जो डैमेज स्किन होती है, जो अंदर की डैमेज सेल्स होने के कारण जो बिल्कुल स्किन हमारी ग्लो कर, करना बंद कर देती है। इसके अलावा डेड स्किन दिखाई देती है या फिर एक स्किन का जो ग्लो होता है वो ख़त्म हो जाता है। वो इन्हीं कारणों से होता है कि हमारे अंदर को जो पोषण मिलना चाहिए, स्किन की अंदर की तह को जो पोषण मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है और हमारे स्किन के अंदर का ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है और हमारी स्किन एकदम ग्लो करना बंद कर देती है और डेड स्किन के रूप में दिखाई देती है, डलनेस स्किन पर दिखाई देती है। तो इसलिए ये पहले हम फेशियल में देखिए फेस क्लिनजिंग किया, उसके बाद स्क्रबिंग किया, ये फर्स्ट पार्ट में हमने करके बताया था। अब देखिए सेकंड पार्ट में ये फेस क्लीन किया हुआ है क्योंकि इन्होंने दूसरे दिन मेरी क्लाइंट ने इस तरह से अपने ब्लीच करवाया है, जो ब्लीच से पहले हमने फेस को क्लीन किया। और अब देखिए मसाज जेल ये गोल्ड का है, इससे मसाज दे रहे हैं। मसाज देने का तरीका आप देखिए, जो हार्ड पोर्शन है वहाँ हम थोड़ा सा प्रेशर बढ़ाएंगे और जहाँ लाइट हमको करना है वहाँ लाइट हाथ से करेंगे। आई बॉल पर भी हम बिल्कुल लाइटली मसाज देंगे, जिससे कि एक आँखों के अंदर का जो ग्लो है वो भी अच्छे से हो, ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से हो। ये करने का तरीका मसाज जेल का देखिए आप, फाइव मिनट तक हमने ये मसाज जेल से मसाज दी है। और गोल्ड में एलोवेरा जेल में गोल्ड बुरादे से मिक्स करने के बाद ये जो Nature's GOLD का मसाज जेल तैयार किया गया है, ये काफ़ी स्किन के लिए लाभदायक है और स्किन में एक ग्लो का काम करता है, डैमेज स्किन को रिपेयर करने का काम करता है। मसाज जेल वॉश करने के बाद देखिए अब ये हम आपको बता रहे हैं कि Nature's GOLD की क्रीम हम लेंगे और उससे मसाज देंगे। फ्रेंड्स बिल्कुल आप till to end video watch करिए, तभी आपको ये प्रॉपर फेशियल के स्टेप्स समझ में आएंगे। रूटीन में एक फेशियल के स्टेप्स में मसाज देकर फेशियल करना चीज़ अलग है। प्रॉपर तरीके से एक पार्लर खोलने जा रहे हैं उस तरीके से फेस पर मसाज देने का तरीका जो होना चाहिए वो है। ये देखिए हमने स्पून से फेस पर ये Nature's GOLD की क्रीम लगाई है, जो नरिशिंग क्रीम है, काफ़ी अच्छी है और इसमें भी गोल्ड के बुरादे का मिश्रण किया गया है और बहुत ही गोल्ड क्रीम जैसा कि आपने देखी काफ़ी अच्छी है, बहुत ही सॉफ्ट है, स्मूथ है और हमारी लाइट वेट का होने के कारण स्किन के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो सकती है। तो ये करने का तरीका देखिए, सबसे पहले पूरे फेस पर हमने अप्लाई किया है। अप्लाई करने के बाद में फिर हमने ये मसाज देना शुरू किया है।
गर्मियों का मौसम है तो हम चिल्ड वाटर ले सकते हैं मसाज में, और सर्दियों का मौसम है तो हम गुनगुना पानी भी ले सकते हैं। अभी मीडियम मौसम चल रहा है, गर्मी स्टार्ट हुई है तो हमने यहाँ देखिए थोड़ा सा ठंडा पानी किया है और उसमें रोज़ वाटर मिक्स किया है, जिससे कि स्किन और भी ज़्यादा ग्लो करे। तो रोज़ वाटर मिक्स करने के बाद में उस पानी से गीला हाथ करके हम मसाज दे रहे हैं। मसाज देने का तरीका देखिए आप, हम अच्छे से चिन एरिया पर, नेक एरिया पर इस तरह से मसाज देंगे। फ्रेंड्स, हमने काफ़ी सारे फेशियल के वीडियो पोस्ट किए हुए हैं। हर बार हम यही बताते हैं कि हर व्यक्ति की स्किन अलग तरह की होती है। हर व्यक्ति की स्किन किसी की ऑयली होती है, किसी की ड्राई होती है, किसी की नॉर्मल होती है और किसी की मिक्स होती है। तो उसी के अकॉर्डिंग हमको फेशियल करना चाहिए। ये Nature's GOLD का जो फेशियल है बहुत ही अच्छा है और फेयरनेस लाने में पूरा सहयोग करता है स्किन में, और ये facial all type of skin के लिए है। तो हम किसी भी स्किन पर इस गोल्ड, Nature's GOLD का फेशियल कर सकते हैं। कोई किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि ये हर्बल ट्रीटमेंट है। Nature's GOLD को एक एलोवेरा जेल में गोल्ड के बुरादे को मिक्स करके जो तैयार किया गया है क्रीम और जेल को, उससे हमारी स्किन के अंदर तक पहुँचने की क्षमता इसमें है क्योंकि ये लाइट वेट का हो गया है। जेल में 95% पानी की मात्रा होती है, इसलिए वो लाइट वेट का होता है। और इसकी क्रीम भी काफ़ी सॉफ्ट है, जैसा कि आपने देखा कि अभी हमने लगाया और काफ़ी अच्छे से ये काम कर रही है। मसाज देने का तरीका आप एक एक टिप्स पर ध्यान दीजिए कि किस तरह से हमको करना है। ये फेशियल करने का तरीका हम हर बार आपको बताते हैं। तो कई बार क्लीनअप में स्टेप दूसरे होते हैं जो हमने पिछले वीडियो में आपको बताए थे, लेकिन फुल फेशियल अगर हम करते हैं तो उसमें हमको 30 मिनट तक मसाज देनी होती है और 30 मिनट के बाद में मसाज कंप्लीट होने के बाद में फिर हम नेक्स्ट प्रक्रिया स्टार्ट करते हैं। तो ये 30 मिनट तक जो मसाज देते हैं हम सारे एरिया को कवर करते हैं। देखिए नोज के पास थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग वी शेप में फिंगर से हम मसाज दे रहे हैं, जिससे कि white heads black heads remove हो जाएं। फॉरहेड के पोर्शन की बात करते हैं तो ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग एरिया है, यहाँ हम थोड़ा सा हल्का सा प्रेशर बढ़ा सकते हैं। आई बॉल पर हम बिल्कुल ही लाइट हाथ से, लाइट फिंगर से मसाज देंगे, जिससे कि किसी भी तरह का आंखों पर नुकसान ना हो, कोई प्रेशर ना पड़े। बहुत ही लाइट फिंगर से हम राउंड राउंड शेप में घुमाकर मसाज देंगे। आई बॉल का तरीका ये है। फ्रेंड्स, हम अच्छी तरह से बताते हैं और बताना चाहते हैं जिससे कि आप अपने पार्लर, न्यू पार्लर खोलने जा रहे हैं या खोला है तो उसमें काम अच्छे से कर सकें।
ये चिन एरिया की बात करते हैं तो चिन एरिया पर हम इस तरह से मसाज देंगे। थोड़ा सा जो स्ट्रोक हम करेंगे या थोड़ा सा प्रेशर बढ़ा देंगे, क्योंकि ये पोर्शन इतना सॉफ्ट नहीं होता है। चीक्स पर हम बिल्कुल लाइटली करेंगे, राउंड राउंड शेप में आप देखिए हम कर रहे हैं। एक एट के आकार का जो स्टेप होता है वो भी हम करेंगे। तो ये मेरी स्टूडेंट जो हैं वो उनको सिखाने के बाद में अच्छे से वो कर रही हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। हमने अपने हाथ से भी काफ़ी सारे फेशियल करके वीडियो पोस्ट किए हुए हैं, आपने देखा होगा। फुल फेशियल में ये नेक एरिया को अवॉइड नहीं करते हैं और बैक एरिया को भी अवॉइड नहीं करते हैं। आपने देखा कि लेटे ही लेटे हमने फ्रंट पोर्शन पर नेक एरिया पर अच्छे से मसाज दी दोनों हाथों से और बैक एरिया पर भी अच्छे से हमने फिंगर के ज़रिए घुमाकर मसाज दी है। ईयर के पास के पोर्शन को भी अवॉइड नहीं करेंगे, यहाँ भी हमको मसाज देनी होती है क्योंकि नेक और ईयर के पोर्शन का कनेक्शन हमारे फेस से होता है। इस पोर्शन पर ब्लड सर्कुलेशन होगा तो इसका ग्लो हमारे फेस पर आएगा। फ्रेंड्स, ये देखिए चिक चीक्स पर हम बिल्कुल बहुत ही softly lightly round round shape में कर रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। फ्रेंड्स, कई बार हमने काफ़ी सारे वीडियो पोस्ट किए हैं, ऑल टाइप ऑफ स्किन के बारे में बताया है आपको। इससे दो वीडियो पहले हमने जो स्किन के बारे में बताया था, जब फेशियल और क्लीनअप का अंतर बताया था, वो भी आपने देखा होगा। आपके कमेंट्स के ज़रिए पता चल रहा है कि आपने काफ़ी इंटरेस्ट से देखा है। ये देखिए थर्टी मिनट तक हमने हाथ से मसाज दी है, क्योंकि ये फुल फेशियल है। और हाथ से मसाज देने के बाद में आपने देखा कि सारी क्रीम एब्जॉर्ब हो गई है। और क्रीम एब्जॉर्ब अगर होती है तो सबसे बेस्ट काम होता है, सबसे अच्छा काम होता है, सबसे अच्छा रिजल्ट फेस पर आता है। अब उसके बाद में देखिए हमने सारे फेस को गीला किया है और मसाजर पर हल्की सी हमने क्रीम लगाई है और उसके बाद में इस तरह से मसाजर को यूज़ करेंगे। मसाजर यूज़ करने का तरीका हमने अलग से सारे मसाजर को यूज़ करके बताया था कि इस तरह से करते हैं। ये फेस मसाजर है, इसको करने का तरीका देखिए, जब हड्डी के पास हम मसाज करेंगे इस मसाजर से तो बिल्कुल फिंगर टच से ही करेंगे। फिंगर के ऊपर मसाजर चलाएंगे जिससे कि स्ट्रॉन्गली ये मसाजर अपना काम नहीं कर पाए। चीक्स एरिया पर बिल्कुल देखिए हम डायरेक्ट कर रहे हैं, लेकिन हड्डी के पास जो नोज़ है, चिन है या फॉरहेड है, उसके पास बिल्कुल हम फिंगर के ऊपर ही मसाजर चलाएंगे, जिससे कि स्किन में वाइब्रेशन तो हो लेकिन स्किन को नुकसान नहीं हो।
मसाजर यूज़ करने का तरीका भी प्रॉपर आना चाहिए। ये देखिए फॉरहेड पर हम किस तरह से आपको बता रहे हैं कि इस तरह से करेंगे। आई बॉल पर अगर हम करेंगे तब भी फिंगर को लगाएँगे और फिंगर के ऊपर ही मसाजर देंगे जिससे कि वाइब्रेशन स्किन पर पूरा रहे। मसाजर ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। इंटरनल तक पहुंचकर क्रीम को एक जो एनर्जी मिलती है, जो पोषण मिलता है, वो स्किन के पोर्स जब खुल जाते हैं, अंदर तक जब हमारी क्रीम मसाज जेल पहुँचता है तो स्किन हमारे पूरे पोषण को प्राप्त करती है तो स्किन ग्लो करने लगती है। ब्लड सर्कुलेशन, वाइब्रेशन जब होता है तो फिर स्किन ग्लो करती है। ये देखिए आईब्रोज का इस तरह से हमने मसाज दी, आई बॉल पर मसाज दी और वाइब्रेट हमने हाथ से किया। ये आपने देखा कि फुल फेशियल में हाथ से मसाज देना किस तरह से बताया और उसके बाद में फिर हमने मसाजर को यूज़ करके बताया कि इस तरह से फेशियल में यूज़ करना है। अब हमने चिल्ड वाटर में, रोज़ वाटर वाले चिल्ड वाटर में इस नैपकिन को डिप किया और स्टीम दी है, चिल्ड स्टीम दी है, जिससे कि सारे पोर्ट्स एक बार अच्छे से जो खुल गए थे, जो हमने खोले थे मसाज के ज़रिए, क्लींजिंग के ज़रिए या जेल के ज़रिए पोषण अच्छे से स्किन को मिला है, तो उनको पैक करने का काम, उन पोर्ट्स को छोटे करने का काम ये जो स्टीम दी है चिल्ड वाटर से, उससे हुआ है। इसके बाद में देखिए हमने अच्छे से फेस को पोंछा है, जो गंदगी अंदर की बाहर निकली है, जो गंदगी मसाज के ज़रिए बाहर आई है, उसको हमने बिल्कुल पोंछ कर फेस साफ किया है। अब बात करते हैं फेस पैक की। ये Nature's GOLD का फेस पैक है, काफ़ी अच्छा है और ये एक तरह से ब्राइडल पैक भी हम मान सकते हैं क्योंकि इसके रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं। इस तरह से डायरेक्शन के अकॉर्डिंग हम, हमने फेस पैक को लगाया है ब्रश के ज़रिए। अगर आप घर पर लगा रहे हैं तो फिंगर से भी लगा सकते हैं। पार्लर में जो सही तरीका है वो हमने आपको बताया है। इस तरह से हम लगाएँगे नेक एरिया तक और लगाने के बाद में हम इसको 95% फेस को सुखाएँगे फेस पैक को, और जब 95% सूख जाएगा, फुल 100% नहीं सूखना चाहिए, तब हमने ये गीला नैपकिन किया है और जो कि ठंडे पानी से डिप किया हुआ है और हमने स्टीम दी है। इस स्टीम देने से क्या हुआ, फेस पैक स्किन से अलग हो गया और स्किन से अलग हो गया तो इजीली ये रिमूव हो जाएगा। ये आप देख रहे हैं किस तरह से।
और स्किन से अलग हो गया तो हम फिंगर से हल्की सी मसाज देकर इसको वॉश कराएँगे। और वॉश आसानी से इसलिए होगा कि स्किन से अलग हो गया है। कभी भी सूखे पैक को हमको खींचकर नहीं उतारना चाहिए, इसके स्किन पर साइड इफ़ेक्ट होते हैं और स्किन हमारी लटक जाती है। ये देखा आपने फेस पर मसाज देने के बाद में फेस पैक लगाने का काम कंप्लीट हुआ। फुल फेशियल का तरीका हम बता रहे हैं आपको। और अब देखिए ये बैक मसाज जो हम हो रही है, हम फुल फेशियल देंगे तो बैक मसाज ज़रूर देंगे। फेस पैक ने फेस के पोर्ट्स को बंद करने का काम किया है, जिससे कि खुले हुए पोर्ट्स में गंदगी ना जाए। और अब देखिए बैक मसाज एक रिलैक्स फील करता है। बैक मसाज से बैक एरिया पर तो आराम मिलता ही है, टैनिंग दूर होती है, लेकिन साथ में फेस का भी कनेक्शन होता है, जिससे फेस पर भी ज़्यादा ग्लो आता है। बैक एरिया पर मसाज करने से एक थकान दूर होती है, ब्लड सर्कुलेशन होता है, जिससे रिलैक्स फील करते हैं और एक आरामदायक हम नींद पा सकते हैं। हाथ से मसाज देने के बाद देखिए अब ये हैंड मसाज आ रहा है, बॉडी मसाज आ रहा है, जिससे मसाज दी जा रही है। फ्रेंड, विश्वास है आपको ये फुल टोटल जो हमारे फेशियल करने का तरीका है, फुल फेशियल आपको पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और आपको कितना लाभ मिला। और नेक्स्ट वीडियो के लिए सजेस्ट करिएगा कि कौन सा हम पोस्ट करें। ये फुल फेशियल के स्टेप्स आपने देखे, विश्वास है आपको पसंद आया होगा। और नेक्स्ट वीडियो में फिर बहुत जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Okay, bye, thank you.